आज आप देख रहे हैं मेरी एक नई वीडियो तो आज की वीडियो रहने वाली है एक यूजर रिव्यू है होंडा सिटी 2014 मॉडल है इसका यूजर रिव्यू देने वाला हूं की आफ्टर 50,000 अराउंड ये चली हुई है तो आफ्टर 50,000 के बाद इसका क्या रिस्पॉंस है गाड़ी चलने में कैसे क्या प्रॉब्लम्स आई है और ये डीजल वाइरेंट रहने वाला है तो इसके बार मैं भी बताऊंगो आपको रॉंडा सिटी वैसर काफी कमफर्टेबल का रहा है तो गाड़ी में क्या क्या प्रॉब्लम आये इंजन रिलेटेड और अभी तक इस प्रॉंटी में अपडेट आचुके होंडा सिटी के काफी जल्दी नहीं होंडा सिटी भी लॉंच होने वाली है वो भी आपको हमारे चैनल पर वीडियो देखने को मिल जाएगी गाइस तो अभी इस की गाड़ी के बार में बात करते हैं ए टूजट सब कुसक्वर करने वा तो गैस सबसे पहले की से स्टार्ट करते हैं यह आप की देख लिजए यहां पे नॉर्मल सा की रहने वाला है इसमें आपको लॉक अनॉक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है खली एंड यहां कोई बीट ओपन करने का कोई आपको यहां की में नहीं मिलता है गाइस नॉर्म और यह 2014 मॉडल रहने वाला है नीची की तरह बंपर की बात करें तो यहां आपको हनी कॉम ग्रिल देखने को मिलेगी यहां कोई भी फॉग लैंट आपको यहां देखने को नहीं मिलेगा अगर आप इससे उपर आले बैरेंट पर जाते तो आपको आपको फॉग लैंप मिल ब्लैक ग्रिल यहां पर नीचे आपको देखने को मिले एक बार ग्रिल चेक आउट कर लिए जैक इसा कि इसका प्रेंट लुक रहता है गाड़ी का इक वार पूरा चव्क आउट कर लीजै की गाड़ी फ्रेंट से कैसी की आपको देखने को मिल जाती है स्य проход के वाद्से करना पड़ेगा यह अगर आप इस उपर वाली वैरेंट में जाते तो आपiko यहां पे में इंडिकेटर को मिलता आपशच के बात करें तो यह पे इसका कि पॉंच की रहने वाला और अगर इसके सबस closer की बात करें तो यह 185 60R रहने वाला 185 चोड़ा रहने वाले 15 इंचिस के टायर है कोई भी आपको यह आलोइस देखने को नहीं मिलता है यहाँ पे आपको यह रिम वाले टायर देखने को लेंगे विद वील्स कवर्स एगर आप इससे उपर लेंट में जाते तो आपको को यहाँ आपको कोई क्रोम की फिनिस नहीं देखने को मिलती है बॉडी कलर जा Metal रखा रखा गया डिविंधोम के थाई ब्लेक फार मेत पूरा हिसको रखा गया ४र्व की बात करें तो यहाँ पर कोई संरूा आप पुडेखने को नहीं मिलता आप बॉड ले पूरा पिछेकंपान करें मुखरें प्लेघ अपा लुः लाइट यहां पे आपको how revision lights सारे देखने को मिलेंगे यहां पूरा रिवर्स लाइट यहanny Effect ahora light यहां कोई LED का यूज नहीं किया यहां पे आपको होनटा की Chrome में देखने को मिल जाएगी है चेक आउट कर लो एक बार यह पूरा क्रोम में रखा गया है गार्णिश यहां पर लगाई गया यह बैक गार्णिश यह होंडा का लोगो आपको यह देखने को मिल जाता है city लिखा गया एस वी मॉडल रहने वाला गाईस बेस से एक मॉडल ऊपर आता है आप इसको मिड वैरेंट कह सकते तरही किसे कि यह डिट्रीक लिखा होता है वह यह गाड़ी पेट्रोल की यह सब नहीं को होगते हैं कोई आपको लगा कि पाड़ी करना पड़ेगा नीचे आपको रिफलेक्टर मिलता और कुछ ऐसा फीछे के बंपर का लूक गारेगा इस साइट प्रोफाइल से भी यह ऍозможно पाड़ी को चेक आउट कर लो कि गाड़ी देखने में कैसी लगती है काफी कमफर्टेबल गाड़ी ओंडा सिटी मानी जाती है और काफी अच्छे मार्जिन में गाड़ी ओंडा सिटी सेल हुई है यह कुछ ऐसा लुक है इसका पीचे से यहां पर अपर फोर यहां पर देखने को मिल जाते हैं यहां से यहां पर टूटर की प्लेसिंग की गई है यहां पर अपना ट्यूटर यहां पर लगवा सकते हैं यह थी कुछ दोड़ की बात अब करते हैं इसकी सीट की बाद सीट की काफी कर सकते हैं आपको यह देखने पर इंटीरर में से बात करते हैं यहां आपको लोगो देखने को के एक बार को मिल जाते हैं वहीं इंदर की sijde बात करें तो यहां से आप अपना informant system की control कर सकते हैं यहां से आप Volume Up, Down और यह चैनल आप Change कर सकते हैं यहां पर यह दिया गया और Right парama तो यहां पर आपको cruise control देखने के मिल जाता है काफी जाद effective होता है आपके गाड़ी को एक पावर देता है गाड़ी को कि आप गाड़ी को और ज्यादा पावर मोड में एक तरीके का पावर मोड होता है होंडा की तरफ से क्रूज मोड में यहां से आप क्रूज मोड के सेटिंग कर सकते हैं वहीं साइड की बात करें तो यहां पर आपको यहां पर एसी के वेंट जो ring light लगाए गयी है काफी ज़्दा इसके look को enhance कर देती है और इसका जो instrument cluster है काफी ज़्दा एक next level का लगता है एक premium गाड़ी का लगता है and guys इसके right side की बात कर तो यहां time देखने को मिल जाएगा guys एंड उसके नीचे आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा कितनी आपकी गाड़ी अब तक ड्राइब हुई और आप ट्रिप सैट कर सकते हैं अगर आपको किलोमिटर कुछ जाना है वह नीचे की बात करें तो यहां आपको गाइज तेंपरेचर देखने को मिल जाएगा कि आप अपने क्रूज कंट्रोल पूर्ज में इंडिगेट्र सारे कंट्रोल साइंगे को यहीं मीटर में देखने को मिल जाएगे तो आप बात करते हैं कुछ यहां कि इन्फर्मेंट सिस्टम की तो यहां उपर आपको इसी के वेंट से देखने को मिल जाते हैं इंटीर एक बाद डैशबोट चेक आउट कर लो ड्यूल टोन में इसको भी रखा गया यहां सिल्वर और ब्लैक फॉर्मेट में इसको रखा गया काफी जादा लुक में इन्हेंस करती हैं और काफी जादा गाड़ी को एक प्रीमियम लुक देती है डैशबोट मुझे इसका प्रसनली काफी जादा पसंदा गाईज एक बाद चेक आउट कर लो वहीं अगर इसके गलोब ऑक्स की बात करें तो काफी decent amount of space आपको यहां देखने को मिल जाता है काफी आप अपना समान यहां पर रख सकते हैं नीचे की बात करें तो यहां पर भी आप two bottle holders देखने को आपको मिल जाते है यहां नीचे की बात करें तो यह पावर आउटलेट यह कोई company से नहीं आता है यह आपको अलग से लगवाने पड़ते हैं वहीं इसकी बात करें तो gear knob कुछ ऐसा दिखता है यह देख लो गाई यह आपको देखने को यहां पर मिल जागा है काफी जादा बड़ा और काफी जादा अच्छा यहां पर क्रोम की फिनिश दी गई है यहां पर अपना कुछ फोन रख सकते हैं यहां की बात करें तो यहां भी काफी काफी जाद अच्छा लगता है इसमें भी काफी अच्छी स्पेस आपको देखने को मिल जाती है को ड्राइवर साइड सी टेक बड़ चेक आउट कर लो कैसी लगती है यहां पर अब इन्फॉर्मेंस सिस्टम की यहां पर म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो यह नॉर्मल से म्यूजिक सिस्टम रहने वाला है कि मतलब एक बस एक बेस सूपर आटा तो इसमें आपको बिल्कुल नॉर्मल सा देखने को मिल जाता है बस ब्लैक फिनिश काफी जाद अच्छी लग रहे है कहीं कहीं बीच बीच में क्रोम का आपको यहां पर मिल जाएगा इस मूजिक सि आपको देखने को मिल जाएगा यहां पर पूरा मतलब काफी अच्छा है यहां अगर आप दबा देते तो अपने आप यह सी पकड़ेगी काफी जादा नौइज आ रहा होगा मैं एक बार कम कर देता हूं यह देख लो गाइस और एक बार इंजन की साउंड चेक आउट है कि तकी कर देखने का नीचे से देख लो यहां से भी आप आप इप सकते हो इंटेर्द कदेखने को मिल जाते स्करेंक काफी जादा होंड़ा का डिसेंट सब्सक्राइब काफी जादा लुक में काफी जादा एक प्रीमिम से डान वाजिली गढ़ी काफी तरफ से आपना फूलीद लीवर थे बिध्यकке करो से अब फुल के बात करते हैं पीछे का धरवाजा कुछ आपको यहां बिल्कुल पीछे कर दिया है उसके बाद भी काफी डिसेंट अ मांट में मतलब की स्पेस की कोई कमी निया इस गाडी में पीछे दो इसी के वैंड आपको देखने को मिल जाते हैं पावर ऑट पुट ले आपको यहां पर कोई भी शॉकेट नहीं दिया गया बट दो इसी के वेंट से आपको देखने को मिल जाते हैं तो पीछे से कुछ डैस्पोर्ट का लुक ऐसा दिखता है एक बार देख लो गाईज अब यहाँ आपको हेंड्र्स भी देखने को मिल जाता है अभी तू कफ फोल्डर्स काफी जाधा एक अच्छी बात हैं अटसा आपको डेखने को मिल जाता है यहाँ अब इसके बूट अबड गर्लाव कर लो काफी जादा बड़ी बूट स्पेस हैं आपको देखने को मिल जाती है गाइस बड़ चेक आउट कर लो यहां पर बैक पड़ा है मेरा यहां पर चार शेट्स पड़े हुआ है विंडोस के यह होंडा का कुछ अक्सेसरी पड़ा हुआ है काफी जादा बूट स्पेस आपको ब बात करते हैं इसके इंजन तो कई यह कुछ हैसा इसका इंजन देखने को मिल जाता है में बिल्कुल साफ सुत्रे इंजन है एंड डीजल इंजन रहने वाला होंडा की अर्थ ट्रिम टेक्नोलोजी आई डीटेक्स से आप पता लगा सकते हैं कि इंजन डीजल का है या फिर चीन डीजल आक है काफी बड़ा इंजन यहां पर देखना को मिल जाता यह अगर पैटरॉल का होता तो थोड़ी सी इंजन की साइज दो होगी थोड़ा छोटा होता औड काफी ज़्याधा रिच अधा डीज़ करता है यह कुछ इसका डीजल का इंजन है 1500 CC की आपको देखन है कितनी तेर में गाड़ यह पहुंसती है तो लेस्ट टार्ट थ्री टू वन सेकंड गेर थर्ड गेर एंड यहां पर फोर्थ गेर में शिफ्ट कर चुका हूं मैं रोड थोड आसा ज्यादा हमाई ओफ रोड इंग हो रही है तो इतने भी ब्रेक लेना पड़ेगा मुझे काफी ज्यादा अच्छी है शॉकर्स काफी ज्यादा मुझे सस्पेंशन काफी पसंदा है एंड गाइस पीचे हमने पूरी धूल उड़ा दी है अब इसके ब्रेकिंग टेस्ट करके देखते हैं कि इस ब्रेकिंग में गाड़ी कैसी है इस टाइम आपको इसके ब्रेक्स दिखाए जाए तो 3 2 1 ब्रेकिंग में काफी ज्यादा पावरफुल है काफी कौन सा इसका तो मैं आपको एक बार चेक आउट कर आता हूं पूरी ओफ रोडिंग वाली यह पंजाबी बाग वाली ट्रेनिंग वाली पार्क है यह देखो गाइस पूरा काफी ज्यादा मुझे फील नहीं और पा रहे हैं कि यहां पे गड़्डे भी है काफी ज्यादा ग देखेंगे का कैसा रिस्पॉंस है तो लेस्ट टार्ट त्री टू एंड वन यह अपना फर्स्ट गयर सेकेंड गयर थर्ड गयर में स्विच कर चुक हैं गाइस एंड कहीं खाली रोड पे इसको टेस्ट करेंगे अंडेट तो नहीं पहुंच पाई बट ठीक है गाइस तो चारो तरफ ही धूल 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 कहराम हमने मचा दिया है तो गाइस गाड़ी को मैंने ड्राइफ करके देखा मुझे काफी जादा पसंद आई गाइस ड्राइविंग कंफर्ट इसका काफी जाद एक नेक्स्ट लेवल का है जिस प्राइस पोइंट पे गाड़ी आती है मनल काम 0-100 नहीं कर पाए क्योंकि रोड थोड़ा सा बिकार है यहां पर थोड़े घड़े ज्यादा है पार्क टाइप का है तो कहीं खाली रोड पर इसका 0-100 टेस्ट काफी जल्दी करेंगे आई होप घाई मैंने आपको इंटीरे श्टीर और गाड़ी डराइफ करके भी बताया की गाड़ी कैसी लगी घाई होप है इस टाइम पर 50,000 अराउंड अप्रॉक्स 50,000 किलोमेटर गाड़ी की क्या कंडिशन है तो अब अगर मेरा उपीनियन जानना चाहिए हमें इस कंडिशन में मिलती है गाड़ी तो क्या हमें 2014 होंडा सिटी पर्चेस करने की सोच रहे हो या फिर हमको 2020 होंडा सिटी के लिए रु मिल जाती है इस कंडिशन में तो आप इस गाड़ी को बिल्कुल पर्चेस कर सकते हैं बागी आपको वीडियो पसंद आई और आप चाहते हैं कि ऐसी वीडियो में और बनाऊं कि यूजर रिव्यू आपको देता रहा हूं कि गाड़ी की कंडिशन क्या है आफ्टर 50,000 आफ में चाहते हैं कि इसी वीडियो आपको दक में गम लेखते हैं कि वीडियो देघे हैं जापको हैं कि कि ए्या गजब वीडियो